नमस्कार, मैं डॉक्टर संजीवनी शीतल टोंगसे संजीवन गर्भ संस्कार के इस युट्यूब चॅनेल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। प्रेगनेंसी के समय खाने पीने के चीज़ों पर विशेष ध्यान दिया जाता है और गर्भवती को हर कोई हरे पत्तेदार सब्जियां खाने की सलाह देता है। साथ ही कुछ सब्जियों को लेकर गर्भवती के मन में असमंजस भी रहता है। उन सब्जियों में एक सब्जी पत्ता गोभी भी है। मुझे कई बार मेरे गर्भ संस्कार के पार्टिसिपेंट्स ने इस प्रश्न को पूछा है, क्या मैं गर्भावस्था में पत्ता गोभी खा सकती हूँ? इसे खाने से मेरे शिशु को कोई नुकसान तो नहीं होगा ना? तो चलिए आज हम इस वीडियो में पत्ता गोभी प्रेगनेंसी में कितनी सुरक्षित है, क्या इसके पोषक तत्व है, इसे कब खाए कब ना खाए और इसके फायदे तथा साइड इफेक्ट्स के बारे में जानेंगे। उसके पहले समझते हैं आपके इस इम्पोर्टेंट समय के बारे में। प्रेगनेंसी का यह नौ महीने का समय यानी आपके हाथ में अपॉर्चुनिटी आपके शिशु को आपके इच्छानुसार डेवलप करने के लिए। जी हाँ, आप आपके गर्भस्थ शिशु को बना सकती है सुंदर, सुदृढ़, तेजस्वी और सद्गुणों से परिपूर्ण। इसके लिए आप कर सकती है संजीवन गर्भ संस्कार का ऑनलाइन वर्कशॉप, जिसके लिए मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है। वहां पे जाके आपको डाउनलोड करना है संजीवन गर्भ संस्कार ऐप। मैंने वहां पे मेरे मोबाइल नंबर तथा व्हाट्सएप नंबर भी दिए हैं, आप मुझे कॉल तथा व्हाट्सएप भी कर सकती है। यह सीखने से आप बना सकती है आपके शिशु को सुंदर, सुदृढ़, तेजस्वी और सद्गुणों से परिपूर्ण। काफी सारी माताओं ने इस वर्कशॉप का लाभ उठाया है। कम्युनिटी सेक्शन में जाकर आप उन सुंदर सुंदर बेबीज के फोटोग्राफ्स भी देख सकती है। इस वीडियो के अंत में मैं आपको बताऊंगी कि कौन सी पत्ता गोभी आपको खानी चाहिए और कौन सी नहीं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें।
संजीवन गर्भ संस्कार यह चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें तथा लाइक और शेयर करें।
तो चलिए समझते हैं क्या प्रेगनेंसी के दौरान पत्ता गोभी खाना सुरक्षित है। जी हाँ, प्रेगनेंसी में पत्ता गोभी का सेवन किया जा सकता है। इनफैक्ट पत्ता गोभी में फॉलेट होता है जो शिशु के कंजेनिटल एनोमलीज के जोखिम को कम करता है। लेकिन पत्ता गोभी खाते समय कुछ बातों का आपको ध्यान रखना जरूरी होता है। पत्ता गोभी को कच्चा ना खाए क्योंकि इसमें मौजूद बैक्टीरिया मिसकैरेज का कारण भी बन सकते हैं। इसीलिए संतुलित मात्रा में अच्छे से साफ करके धोकर पत्ता गोभी का सेवन आप कर सकती है। पत्ता गोभी हरी और लाल ऐसे दो रंग में पाई जाती है। दोनों भी पोषक तत्वों से भरपूर होती है।
पत्ता गोभी फाइबर से भरपूर होती है तथा पत्ता गोभी में calcium, iron, folate, magnesium, phosphate, potassium, copper, zinc और सोडियम पाया जाता है। इसके अलावा पत्ता गोभी में विटामिन सी और विटामिन बी सिक्स भी होता है तथा विटामिन ए भी पाया जाता है पत्ता गोभी में। जब आप प्रेगनेंसी के दौरान पत्ता गोभी का सेवन करती है तो आपको कब्ज की समस्या यदि है तो उसे ठीक करने में पत्ता गोभी मदद करती है। इसमें मौजूद फाइबर्स पाचन क्रिया को दुरुस्त करने में भी उपयोगी होते हैं। इसीलिए कब्ज की समस्या से बचने के लिए और इस समस्या को कम करने के लिए पत्ता गोभी का सेवन आप गर्भावस्था में जरूर कर सकती है। जैसे हमने इसके पोषक तत्वों के बारे में जाना, इसमें मौजूद फोलेट शिशु के न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट से बचाने के लिए उसे मदद करती है। पत्ता गोभी में विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट्स मौजूद होते हैं जो गर्भवती की इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए मदद करते हैं। इसके अलावा जेस्टेशनल डायबिटीज के रिस्क को भी कम करने के लिए पत्ता गोभी का सेवन लाभकारी हो सकता है। पत्ता गोभी ब्लड शुगर लेवल कम करने के लिए उपयोगी होती है, इसीलिए गर्भवती ने इसका सेवन गर्भावस्था में अवश्य करना है। इसके साथ साथ पत्ता गोभी के सेवन से हीमोग्लोबिन बढ़ाने के लिए भी फायदा होता है। प्रतिदिन या हफ्ते में दो बार आप एक कटोरी पत्ता गोभी का सेवन कर सकती है, लेकिन कोई भी चीज यदि अधिक मात्रा में खाई जाए तो वह फायदे की जगह नुकसानदेह भी हो सकती है। इसीलिए सही तरीके से यदि पत्ता गोभी का सेवन ना करें तो गैस की समस्या या लिस्टेरिया तथा फूड पॉइजनिंग जैसी शिकायत भी हो सकती है। इसीलिए इसे संतुलित मात्रा में अच्छे से साफ करके धोकर पकाकर आपको खाना है। कच्चा खाना आपको अवॉइड करना है। यदि आपको हाइपोथायरॉयडिज्म की शिकायत है तो आपको इसे खाने से बचना चाहिए। आप लाल और हरी दोनों रंग की पत्ता गोभी का सेवन कर सकती है, लेकिन ध्यान रखें पत्ता गोभी हमेशा ताज़ी ही खाए। पत्ता गोभी का ऊपरी भाग हरी पत्तेदार पत्तियों से घिरा हो। यदि पत्ता गोभी पर भूरे रंग के धब्बे हो तो इसे ना खरीदे। पत्ता गोभी का सेवन करने से पहले उसे स्टीम कर, उबाल कर या फ्राई कर कर भी आप खा सकती है। आलू के साथ पत्ता गोभी की सब्जी बनाकर भी आप इसे खा सकती है या इसका आप सूप बनाकर भी पी सकती है। तो इन सभी बातों को अच्छे से ध्यान में रखकर गर्भावस्था में पत्ता गोभी का सेवन सुरक्षित मात्रा में आपको अवश्य करना है। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, एंजॉय करें प्रेगनेंसी का हर क्षण संजीवन गर्भ संस्कार के साथ। धन्यवाद।